हेलो फ्रेंड्स, मैं सविता दयाल आज फिर आपका स्वागत करती हूँ cook the licious की एक न्यू वीडियो में। और फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं गुड़ और til ke ladoo, जो कि बहुत ज़्यादा ही टेस्टी और डिलीशियस होते हैं और ये बहुत ज़्यादा हेल्थ के लिए बेनिफिशियल होते हैं, क्योंकि जो गुड़ होता है ये हमारा ब्लड को प्यूरिफाई करता है और जो हमारा तिल होता है इसके अंदर बहुत सारा फास्फोरस, कैल्शियम और फाइबर होता है। तो ये जो laddu हैं ये आप सर्दी में कभी भी बना के खा सकते हैं और इसके साथ ही स्पेशली ये makar sankranti के त्यौहार पर बनाए जाते हैं। तो चलिए हम किसी भी देर के बिना शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो फ्रेंड्स, laddu बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं तिल, जो कि क्वांटिटी में डेढ़ सौ ग्राम है और डेढ़ सौ ग्राम ही मैंने यहाँ पे गुड़ लिया है, जिसे मैंने थोड़ा तोड़ लिया है, थोड़ा से बारीक कर लिया है। और उसके साथ मैंने यहाँ पे लिया है ग्रेटेड नारियल। तो ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो खाली गुड़ और तिल के ही laddu बना सकते हैं और अगर आप चाहें तो इसमें ड्राई फ्रूट और भी कोई यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम पैन लेंगे और गैस का फ्लेम ऑन हम फटाफट से कर लेते हैं। उसके बाद जो हमारे तिल है हम इसको भून लेते हैं। और फ्रेंड, जो तिल है इसको भूनने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, सिर्फ दो से तीन मिनट ही इसको भूनने में लगता है। तो आप इसे लो फ्लेम में भूनें, अदरवाइज ये एकदम से जल सकते हैं। तो ये काम आपको थोड़ा केयरफुली करना है। तो देखिए फ्रेंड, जो हमारे तिल हैं ये भुन चुके हैं और इनका हल्का सा कलर चेंज हो गया है। बस इतना ही हमें इनको भूनना है, इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं भूनना है। तो अब हम इसको एक अलग प्लेट में निकाल के इस तरह से रख लेते हैं तिल को। अब हम इसके अंदर डाल देंगे गुड़ और गुड़ को हमें मेल्ट करना है। और फ्रेंड्स, अगर आपको मीठा थोड़ा कम पसंद है तो आप गुड़ की क्वांटिटी कम कर सकते हैं और तिल की क्वांटिटी थोड़ी बढ़ा भी सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। और इसमें हम दो से तीन छोटी चम्मच के लगभग पानी डाल देंगे, जिससे कि जो हमारा गुड़ है फटाफट से मेल्ट हो जाए। और आप देख रहे होंगे कि हमारे जो गुड़ है मेल्ट होना शुरू कर दिया इसने। और ये देखिए कि बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हो चुका है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, गुड़ हमारा मेल्ट हो चुका है। तो अभी हम तीन से चार मिनट इसको अभी पकने देंगे। और देखिए इसके अंदर से कितना बढ़िया झाग आने लग गया है। It means कि जो हमारा गुड़ है ये रेडी है बिल्कुल laddu बनाने के लिए। तो हम इसे एक बार चेक कर लेते हैं। तो इस तरह से आप कोई भी कटोरे में पानी लीजिए और इस तरह से गुड़ की एक बूंद इसके अंदर डाल दीजिए। अगर ये जो गुड़ की, जो हमने गुड़ की एक बूंद इसमें डाली है, अगर ये नहीं घुलती है पानी के अंदर जाके नीचे बैठ जाती है, नहीं फैलती, इसका मतलब जो हमारी गुड़ की चाशनी है ये बिल्कुल ठीक इसकी कंसिस्टेंसी है। तो चलिए अब हम इसके अंदर ये हमारे जो तिल है इसको हम डाल देते हैं। और साथ ही जो हमने नारियल को ग्रेट करके रखा था वो भी मैंने इसके अंदर डाल दिया है। ग्रेट करा हुआ जो हमारा नारियल है अगर हम उसको डाल दें तो उससे जो हमारे गुड़ के लड्डू हैं ठंडे होने के बाद ज़्यादा सख्त नहीं होते हैं, ये थोड़े से सॉफ्ट रहते हैं और नारियल डालने से ये बहुत थोड़े टेस्टी भी हो जाते हैं, बहुत बढ़िया।
तो इन सभी चीज़ों को आप अच्छे से मिला लें और गैस का फ्लेम हम अब यहाँ पर ऑफ कर देंगे। और फ्रेंड जो हमारा मिक्सचर है इसको हम हल्का सा ठंडा कर लेंगे, अदरवाइज़ जो हमारे हाथ हैं लड्डू बनाते समय जल जाएंगे। तो इसको थोड़ी देर दो से तीन मिनट तक आप थोड़ा ठंडा होने दें। और चलिए अब हमारे जो लड्डू हैं हम उनको बना लेते हैं। इतना टाइम हो चुका है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये इस तरह से हमने पहले हाथ में थोड़ा पानी लगाएंगे और पानी लगाने के बाद हम इस तरह से इसके मटेरियल को उठाएंगे और इसको इस तरह से हम हथेली पे भी थोड़ा सा पानी लगा लेंगे पहले और इसको इस तरह से गोल गोल शेप दे देंगे लड्डू की तरह। तो आपको जैसे भी लड्डू का शेप छोटा या बड़ा रखना है आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो देखिए कितना बढ़िया हमारा लड्डू है बन के रेडी हो गया है और ये भी बहुत गर्म है। तो इसे आप फटाफट से इस तरह से बनाकर रख लें और इसको पूरी तरह ठंडा होने से पहले ही ये सारा मटेरियल आपको ख़त्म करना है। तो आप चाहें तो घर में जो आपके और मेंबर है आप उनकी भी थोड़ी हेल्प ले सकते हैं लड्डू बनाने के लिए, अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में लड्डू बना रहे हैं तो। अदरवाइज़ आप कम बना रहे हैं तो आप ही अकेले से फटाफट से इसको इस तरह से बना लीजिए। तो फ्रेंड्स इस तरह से हम अपने सारे लड्डू रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारे सारे लड्डू बन के रेडी हैं और कितने बढ़िया हमारे लड्डू दिख रहे हैं और खाने में बहुत ज़्यादा डिलीशियस है और बच्चों को तो बहुत ज़्यादा ही पसंद है। तो आप भी इसे ज़रूर बनाएं, खाएं और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करें। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और उसके साथ ही जो बेल बेल आइकन है उसे भी आप ज़रूर प्रेस कर दें, जिससे कि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो आप तक उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप मेरा वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। और इसके अलावा फ्रेंड्स आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर भी मेरा पेज है cook the licious के नाम से। तो मुझे उम्मीद है कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा, तो आप इसे बिल्कुल भी शेयर करना ना भूलें। अपने फैमिली और फ्रेंड सर्कल में इसे आगे ज़रूर शेयर करें और इसके साथ ही आपको अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और एक अच्छा सा कमेंट करें। तो आज के लिए इतना ही, हम जल्दी ही मिलेंगे अपने एक नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.